Hi everyone, welcome back to Series Talks. दोस्तों, हाल ही में विकी कौशल, तृप्ति और एमी वर्क की फिल्म जिसका नाम है Bad Newz को रिलीज़ किया गया है। इस फिल्म की काफ़ी हाइप मची हुई है, लेकिन फिर भी आप सभी फैंस अगर थिएटर्स पर इस फिल्म को नहीं देखना चाहते तो इस फिल्म से जुड़ी ओटीटी की सारी डिटेल्स मेरे पास आ चुकी है। वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। कौन से ओटीटी प्लेटफॉर्म और साथ ही कब हम इस फिल्म को एक्सपेक्ट कर रहे हैं ओटीटी पर आने के लिए, सारी अपडेट शेयर करूंगा, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। फिल्म की हाइप इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, स्पेशली करण औजला और विकी कौशल के जो गाने इस फिल्म में रिलीज हुए हैं तौबा तौबा, जिसको लेकर सोशल मीडिया पर काफ़ी हाइप मची थी और इस फिल्म को इसलिए काफ़ी सारे फैंस शायद थिएटर्स पर भी देखने जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, हमने बहुत बार ऐसा देखा है कि जिस फिल्म की हाइप ज़्यादा होती है, अगर वो बॉलीवुड में रेवेन्यू नहीं कमा पाती तो काफ़ी जल्दी ही ओटीटी पर आ जाती है। इसका एक बेहतरीन एग्जाम्पल है राजकुमार राव की फिल्म श्रीकांत, जो रिलीज़ हुई थी काफ़ी अच्छे तरीके से, फिल्म भी काफ़ी अच्छी थी लेकिन ज़्यादा कमा नहीं पाई, इसलिए फट से नेटफ्लिक्स पर आ गई थी। तो दोस्तों, अगर इस फिल्म के साथ भी ऐसा ही होता है तो ये फिल्म हमें बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, अमेजॉन प्राइम इस फिल्म की ऑफिशियल डिजिटल पार्टनर है और इस फिल्म को अमेजॉन प्राइम पे रिलीज़ किया जाएगा। खुशी की बात यह है कि इस फिल्म को डायरेक्ट प्राइम ओटीटी पर रिलीज़ किया जाएगा, इसे पहले रेंट पे करके देखने के लिए रिलीज़ नहीं किया जाएगा। तो ये एक बहुत ही अच्छी अपडेट है इस फिल्म को लेकर। अब दोस्तों, बिना देर किए बात करते हैं इसकी रिलीज़ डेट के बारे में। तो दोस्तों, दो पोटेंशियल रिलीज़ डेट्स निकल कर आई है इस फिल्म के ऊपर से। दोस्तों, पहली जो रिलीज़ डेट है उसमें बताया जा रहा है कि मिड ऑफ अगस्त यानी कि 20 तारीख के आसपास इस फिल्म को रिलीज़ किया जा सकता है और ये तब होगा अगर ये फिल्म बॉलीवुड बॉक्स ऑफिस पर अच्छा कलेक्शन नहीं करती। अगर ये फिल्म अच्छी हिट जाती है, जिस तरीके से इसकी हाइप मची हुई है, तो दोस्तों ये फिल्म आपको एंड ऑफ अगस्त में ही देखने को मिलेगी अमेजॉन प्राइम पर। प्रोबेबली बताया जा रहा है कि मोस्ट लाइकली 29 अगस्त और 20 अगस्त दो डेट्स निकल कर आई है इस फिल्म की ओटीटी को लेकर। दोस्तों, आपको ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं जल्द ही मिलता हूँ अपने अगले वीडियो में।